नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी मित्रों का दिव स्रिजन स्पिरिचल के इस प्राथ साथ बजे कथाओं की श्रंखला में आज हम आदिगुरु शंक्राचारे की जीवन लीलान में ही कुमारिल भट के उद्भव के बारे में जानेंगे हम ये भी पता करेंगे की आखेर ये कुमारिल भट थे कौन जी वैसे तो पिछले कई परिच्छेदों में मैंने आप से कुमारिल भट के बारे में हलका सा वर्णन मता रखा है लेकिन आज के परिच्छेद का कुमारिल नामक जो ब्रामन हैं उनका शिर्शक होने के ही कारण आप और अच्छे ते जान पाएंगे के आखेर ये कुमारिल भट थे कौन और इनका इस अद्वैत मत में और मनुश्यों को योग दर्शन कराने में क्या सहयोग रहा होगा तो चली शुरू करते हैं भारत वर्श्मी उस समय कैसा धर्म विपलब उपस्तित हो रहा था इसका उलेक हम पहले बात बता चुके हैं जैन और वैदों के मत प्रचार के कारण वेदों और यग्या नुश्ठानों को बड़ी गरणा के दृष्टी से देखा जाता था बौद और जैन और व्यवस्था की निंदा करते होए वेदों और शास्त्रों को ब्रामणों की गपोण बाजी बताते थे संध्या वंदना आधी करने वाले कर्म कांडियों को भंड़ और पाखंडी बताया जाता था इसी तरह से कापालिक मत्क्या नुयाई लोग द्विजों के शिरों के बलिदान कर भवानी को प्रसन करने की चेश्टा करते थे वेदों और ब्रामणों पर इस प्रकार से जब चारों और से विपत्ती के बादल छा रहे थे तब ब्रामणों ने इन मिथ्या अब धर्मों का विद्वन्स करने के लिए अपना संगठन आरम करना शुरू किया दल के दल ब्रामण बालत फिर वेद विदांगों को पड़कर पांडित बन गए उस समय ब्रामणों के वैदिक धर्म की रक्षा के लिए सबसे पहले ही करतव निश्चित किया कि कुछ भी हो हमको वेदों के अध्यन अध्यापन में ही अधिक ततपरता दिखाने चाहिए इसी समय कुमारिल लाम के एक तेजस्वी ब्रामण युवक का आविर्भाव हुआ कुमारिल का जनम स्थान कौन सा था उन्होंने कौन से ब्रामण वंश में जनम लेकर उसको गोरान बिद किया ये तो सब क्यात होना कठिन ही नहीं नितान तासंवव है क्योंकि भारत के शिनलावद एतिहास का कभी सनलग में ही नहीं हुआ लेकिन शंकर द्युगवजय आदी से जो पता लगता है उसका मर्म यही है कि कुमारिल बट ने नियम पूर्वक भ्रहमुचरे वरत का पालन कर अनेक शास्त्रों को पड़ा वेदों का अच्छी तरह से विशलेशन कर उनकी वास्तविक मर्म को हिदयंगम किया कुमारिल दर्शनों के भी अदूती विद्वान थे वो तपस्वी और तेजस्वी भी इतने थे कि निकट पूर्व से लेकर अब तक उनकी समानता करने वाला कोई त्यागी दृड़ प्रतिगी ब्रहमन इस भारत भूमी में फिरुत्पन नहीं हुआ कुमारिल ने ये तैयारी नास्तिक भोदोर पिशाच कर्मा वामियों के धर्मों छेड के लेकी थी बाले वस्ता में ही कुमारिल ने ये प्रण किया था कि मैं इन अप धर्मों को विद्वस्त कर वैदिक धर्म की दुबार से स्थापना करूँगा सुत्रा शाष्ट्रों में अपुर्व योगिता प्राप्त कर कुमारिल ने यथा समय अपना कार्यारंब किया उस समय की बात है जबकि शंकर नितांत बालक थे शास्त्रों में कुमारिल की जैसी गहन गती थी वैसी ही उनकी सत्ता में दृड़ विश्वास रखने की इच्छा थी और दृड़ विश्वास था अपुर्व विद्वान होने के कारण ही पंडित समाज ने कुमारिल को भट पाद और सुत्र नैन की उपादियों से विभूशित किया था कुमारिल भट ने जब वैदिक धर्म के प्रचार का काम शुरू किया उस समय बौधो की ही चारो और तूती बोलती थी कुमारिल भट आर्श शास्त्रों के तो विद्वान थे लेकिन बौध और जैन शास्त्रों से अनभीग्य होने की वज़़ा से उनके प्रचार कारे में बड़ी बादा आती थी इसलिए चम्न देश धारी और बौध विध्यार्थी का रूप धारण कर कुमारिल भट ने बौधो की एक प्रधान पाठचाला में प्रवेश किया और थोड़े ही दिनों में परिश्रम से उनके शास्त्रों के मर्म को अच्छी तरह समझ लिया एक दिन की बात है कि कुमारिल भट बौध पाठचाला में बैठी ओए अध्यन कर रहे थे और भी अनेक छात्र बैठे पठन पाठन निमगन थे इसी समय कोई प्रसंग को पस्तित होने पर उनके बौध गुरू वेदों की निंदा करते हुए वेदिक धरम को भंडों का धर विरुल अश्रुपात होने लगा इस अश्रुपात को देखकर उनके सहपाटी चात्रों और स्वेम गुरू को कुमारिल पर संदे हुआ और उस दिन से वे एक संदिग्दत चातर समझे जाने लगे बौध ने इस बात को अंत में अच्छी तरह समझ लिया कि यह वैदिक ध उन्हें अपना परमशत्र समझ कर यानि उनको शंकाल दृष्टी से देखकर उनको अपना शत्र समझ कर पाट शाला से निकाल बाहर करने का कोई उपाय सोचने लगे अंत में अकस्मात यानि अचानक से एक दिन ऐसी घटना घटित हुई कि उससे बौधों की इच्छा भी पूर्ण हो गई बात ये थी कि कुमारभट एक दिन एक उची दिवार पर बैठे हुए कुछ विचार कर रहे थे इसी समय विद्वे बुद्धी और च्छात्रों ने पीछे से आकर उनको धक्का दे दिया पहले तो एक बार अहिंसा अहिंसा की तुमल ध्वनी करने वाले बुद्ध च्छातरों पर एक कुटल दृष्टी पात किया और तुरंत ही ये काकर नीचे गिर पड़े कि यदी वेच सकते हैं तो मुझे कौन मार सकता है दिवार पर से गिर पड़ने के कारण कुमारल भट की एक आख सदा के लिए जाती रही लेकिन लेकिन कुमारल ने इ याने बौद्धो को धोका देकर उनकी पाटशाले में अध्यान किया था इसलिए भगवान ने मुझे ये दंड दिया है इसके बाद बौद्धो के धरम की मर्म को पूरी तरह से समझ कर कुमारल भट ने फिर वेदिक धरम का प्रचार करना शुरू किया कुमारल सारे देश में भ्रमन कर बौद्धों के मत का घोर खंडन और वेदिक धरम को महत्वता का प्रतिपादन करने लगे अनेक जगा बौदो से कुमारल का शास्तायर्थ होता युक्ति और तर्क तथा प्रमाणों की जड़ी लगा कर और बौद पंडितों को अवाक कर देते सर्वसाधारन दक्षक श्रोतागण इस अद्बुद द्रश प्रकर प्रतिबा और प्रगाड पंडिति को देखकर मगद हो जाते इसी प्रकार से शास्त्रायर्थ करते और बौदों की पोल खोलते हुए कुमारल भट प्रसिद बौद राजा सुधनवा की राधानी में पह सुधनवा की राधानी में आये थे कि किसी प्रकार से सुधनवा राजा के प्रमात्मक धर्म विश्वास को हटा कर वैदिक धर्म बनाया जाए राजा सुधनवा वैदिक धर्मी हो जाने से वैदिक धर्म के परचार में बड़ी सहायता मिलेगी क्योंकि राजा सुधनवा के उत्साह की बड़ी प्रशन सा सुने जाती थी अस्तु उनकी राजधानी में पहुचकर उन्होंने एक मंदर में डेर डाला और शास्तरात के लिए सुयोग देखने लगे एक दिन कुमारलभट सुनान करके चुपचाप राजमहल के नीचे से होकर जा रहे थे कि एक आएक उनके कानों में आवाज पड़ी कगच्छामी की करूमी को वेदानुधरिश्यती इस व्याकुल वाणी को सुनकर कुमारलभट अवाक रहे गए एकदम सुना वे सोचने लगे कि इस नास्तिक पूरी में और भी कोई प्राणी है जिसे वेदो और वेदिक धर्म की उध्धार की चिंता है लेकिन तुरंद ही उन्हें एक पथिक से पता लगा कि सुधनवा राजा की बेटी वेदिक धर्मनी आई नहीं है वो राद दिन इसी चिंता में व्याकुल रहती है वेदो और वेदिक धर्म का उद्धार कैसी हो क्योंकि इस राजनगर में तो बौदो की नासिकता वाद की ही बोलबाला है यहां तक कि इसके माता पिता भी बौदन मतन्याई है पत्य के कियास्चर चकित करने वाली बात को सुनकर अतिन्त उचाहित हुनोंने वही रादमहल के नीचे खड़े होकर बड़े जूर से कहा माचिंत बारा, माचिंत बरा रोही, भट्ता चार्योसमी भूतले महराज सुधनवा की पुत्री पहले से कुमारल भट की प्रखर बुद्धी प्रगाड, विद्वता और वैदिक धर्म प्रचार की तत्परता की प्रशंसा इसने सुन रखी थी उसने यह भी सुन रखा था कि कुमारल भट आज कल इस राजानी में आये हुए है सुत्रा, उसका विश्वास भट की इस मर्मवाने को सुनकर और भी पक्का हो गया राज कुमारी ने उनकी चरण धूली ली, इसके बाद बौध पंडितों से शास्त्रार्थ करने के संबंद में बहुत देर तक परमशूर तरह अंत में सब बाते ठीक हो जाने पर कुमारल भट अपने डेरे पर आये और उन्होंने राज कुमारी को परमश के अनुसाग राजा के पास अपने आने की सुचना भेजी और उनके बौध पंडितों से शास्त्रायत करने के इच्छा प्रकट की अब राजा सुन्दवा बौध होकर भी बहुत सदाचारी और करतव परायन थे उन्होंने कुमारल भट को बुला कर बड़े आदर सत्कार से उनका बिनन्दन किया और उनके इच्छा नुसार अपने राज जर्बार में शास्त्रायत के प्रबंद कर दिया अगले दिन बड़े समारो से राज जर्बार में बौध पंडित गन आए और महाराज भी अपने राज सिंहासन पर मध्यस्तों कर बैठे एक और उच्छासन पर एका के कुमारल भट बैठे उनकी आसपास कुछ राजधानी निवासी बौध धर्म के ग्रास से पचे हुए ब्राह्मन थे आरंब में ही कुमारल भट ने एक आनकी व्रक्ष पर बैठी कोयल की मधुर्वाने को सुनकर कहा मली नैश्चैन संगस्ती निचह काव कुलह पिका शुरूत तिदूपक निहार्दे श्लाग नियस्त दामवे तात पर ये है कि हे मधुर कंठी कोकिल यदी तो तू प्रशंसनियों हो जाए इस श्लोक का सीधा साधा अर्थ तो यही है कि को के लिए अदि तू इन कोवों का सहवास और मेल मिलाब को छोड़ दे तो तेरे इस मधुर रव में और भी सनिक्दता आ जाए तुझे और भी अधिक गौरव प्राप्त हो इसका दूसरा व दिश्वरवादी, शुर्ती, स्मिर्ती और वेदों की निंदा करने वाले बौधों के चुंड में ना हो तो कितना अच्छा होता बौध पंडितों के दिल पर इस मरमस पर शीव्यंगो की को सुनकर बहुत ही आगसी लग गई उन्हें ऐसा होने लगने लगा कि जैसे भयंक कर विश्दर सर्पने काट लिया हूँ, खा अब वो क्रोध से उनके मुख मंडल सबके लाल हो गए, नेत्रों से भीशन अगनी उनके गिरने लगी, लेकिन इस प्रकार की भाव भंगिमा सत्यवरती कुमारल भट पर क्या प्रभाव पढ़ सकता था, अंत में शास्त्राद शुरू हुआ, बोध पंडितों ने कुमारल को उत्तेजित करने के लिए पहले बहुत गुरुने शब्दों में वेरिक धरम की निंदा करने शुरू कर दी, अब अटल और हिमगिरी की तरह से अचल कुमारल भट ने युक्तितर्क और अटाक्य प्रमानों से साथ प्रमानो का मुकाबला नहीं कर सके, तो अपने शुनेवाद की छीचा लेदर कराने के लिए ही छोटी-छोटी बातों पर उतर आए, राजा की आग्या से बाहर से अनेक प्रसिद विद्वान बौध पंडित बुलाए गए, नामबरवार कुमारल भट ने सबसे शास्तरत किया, अंत में पराजित होना पड़ा, बौध पंडितों के मुह सूख गए, चारों और वेदिक धर्म का जय जयकार होने लगा, अनेक लोग दल के दल आकर कुमारल भटे से वेदिक धर्म की दिख्शा लेने लगे, इस अपूर्व और अदबत व्यापार को देखकर, बौध पंडित क्रोध से उनमत हो उठे, उन्होंने कहा कि यदि वेदिक धर्म और वेदों में इतनी सत्यता और करामात है तो तुम उसकी परिक्शा दो, राजा ने भी बौध पंडितों के प्रभाव में आकर उनकी इस नीच प्रवर्ति पूर्ण बात को स्विकार कर लिला, अगले दिन राज दर्बार में बौध पंडित एक पातर में विश्थर सर्प बंद करकी लाए, राजा को भी ये बात बता दी गई, कुमारल भट के आने पर उनसे पूछा गया कि इस बंद पातर में क्या वस्तु है, यदि तुम्हारा वेदिक धर्म सच्चा है तो उसकी परिक्शा ह हो जाए, कुमारल भट ने भगवान का नाम समन कर कहा, इस पातर में शाली ग्राम की मुर्ती है, अब बौध पंडित कुमारल भट की बात को सुनकर लगे आनन्द सेनाजने, लेकिन जब सब के सामने राज दर्बार में उस पातर को खोल कर देखा गया, तो उनकी नानी मरा गई, क्योंकि पातर में सचमुझी सरब की जगा शाली ग्राम की मूर्ती मौजूद थी, इस आश्चर व्यापार को देख कर सब लोग बड़े आश्चर चकित हुए, लेकिन कुटिल बौध पंडितों ने कहा, कि नहीं ये परिक्षा ठीक नहीं हुए, एक परिक्षा और और वो ये होगी कि तुम परवत से कूद कर अपने प्राण बचाओ, तो समझें इश्वर कोई वस्तू है, जिसने तुम्हारे रक्षा की और वेत तथा वेदिक धरम को कुछ तत्व है, धर्म विश्वासी दिलपतिक गिब्रामन कुमारिल भट तो वेदिक धरम के प्रच प्रवत पर से कूद पड़े, कूदते समय उन्होंने कहा था कि यदि वेद और इश्वर सत्य हैं, तो मुझे कौन मार सकता है, प्रवत पर से गिर कर कुमारल भट के एक पाव में गहरी चोट लगी, जिससे वो कुछ लंगडे से हो गए, लेकिन उन्होंने बड़ी लगी है कि मैंने संदिक्द शब्द यदी का प्रयोग किया था, यदी मैं यदी शब्द का प्रयोग नहीं करता, तो मुझे बिलकुल भी चोट नहीं लगती, कुमारल की अद्बुद और अपूर्व कारे कलापो को देखकर राजा सुनवा तो वेदिक कर्मी होगे, साथ ह इस राजा अग्या के अनुसार सारे राजी में वेदिक जो मत था उस धरम की दुंद भी बजने लगी, कुमारल अपने समय के अद्विते विद्वान थे, वेदिक शास्त्रों और बौदर दर्शनों में उनकी गहन गती थी, इसके सिवा कुमारल भट में आत्मगोरव और आत्म विश्वास की मात्रा पहुत ज़्या अधिक थी, वेदों और स्मृतियों और इश्वर पर उन्हें इतना विश्वास था जितना कि अपने अस्तितु पर, कुमारल भट ने जैमिनी के मिमाशा शास्त्र पर वारतिक लिखे, और अश्वलायन ग्रहस्त्रों पर वारत भट की अंतिम परिक्षत तो इतनी व्याकुल कर देनी वाली है कि संसार के इतिहास में उसका कोई धर नहीं मिल सकता, हम अगले परिछेद में इसी का वर्णन करेंगे, तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धर निवात